आईए दोस्तो अब हम next option जो हमारा power query editor के अंदर number column के अंदर यह है हमारा information column तो इसमें हमें is, even, is, odd और sign तीन option मिल दें तो इनका use हम कैसे करते हैं देख लेते हैं तो सबसे पहले हमें column को choice कर लेते हैं जिस पे हम यह apply कर सकें तो देखें यह हमारा postal code इस पे मैं इसको click करके और इसके जो other column है वो मैं delete कर देता हूँ ताकि मैं अच्छे से आपको दिखा सकूँ देखें हमारे पास यह आ गया है अब हम अपने transform में जाएंगे और number column के अंदर जाके information में जाके is even पे click करेंगे तो देखें जैसे हम is even पे click करेंगे तो यह boolean में हमें value देगा तो देखें इसने false दिया जहाँ पे even number है वहाँ false है मतलब जहाँ पे even number नहीं है वहाँ पे false दिया है और जहाँ पर है वहाँ पे true दिया इसने जैसा कि आप देख पा रहे है ठीक है दोस्तो चलिए इसको काट कर वापिस जैसा कर देते हैं अब देखते हैं यहाँ पर इसमें is odd तो देखें जहाँ पर is odd आएगा वहाँ पर य यह false देगा तो देखें इसने false दे दिया है चलिए इसको वापिस कर देते हैं और इसके अंदर जो last है sign यह क्या करता है इस पर क्लिक करके देखते हैं दोस्तों तो यह sign जो है 111 सबको सारी digit को 1 में convert कर रहा है दोस्तों तो इस तरह से हम इनको use कर सकते हैं ठीक है दोस्तों ओके थैंक यू